दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों शुरू करने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं parmanu ki sarnachana, जो आपका lab assistant exam है उसमें जो है यह काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। जितने भी यहाँ से एमसीक्यूज बन सकते हैं, प्रश्न बन सकते हैं मैक्सिमम, उन सभी के बारे में हम अच्छे से डिटेल से चर्चा। सबसे पहला आता है parmanu ki sarnachana. परमाणु को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? एटम कहा जाता है। तो परमाणु की बात करें तो इसकी खोज किसने की थी दोस्तों? सबसे पहले आता है खोज 1808 में किसने की थी? John Dalton. John Dalton नामक वैज्ञानिक ने जो है दोस्तों इसकी खोज की थी। और परमाणु को क्या कहा था? इसे जो है इन्होंने खोज की थी और क्या कहा? इसे अविभाज्य कण कहा। क्या कहा? इसे अविभाज्य कण, यानी कि न टूटने योग्य जो है इसे कहा। दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों वो है कैथोड किरणें। kethod kirno ki khoj ये किसने की थी? William Crookes. इसने जो है दोस्तों क्या किया? अध्ययन। लेकिन जो खोज की थी 1858 में सबसे पहले कैथोड किरणों की खोज सबसे पहले 1858 में किसने की थी? जूलियस प्लकलर ने की थी। और इसका जो है अध्ययन किसने किया था दोस्तों? विलियम क्रुक्स ने। इसीलिए कैथोड किरणों की खोज का श्रेय किसे जाता है? विलियम क्रुक्स को जाता है। ये जो कैथोड किरणें है दोस्तों, कैथोड किरणें ये कैसी कैसी होती है? ऋणावेशित होती है। इस पर कौन सा आवेश होता है? ऋणावेश होता है, माइनस चार्ज होता है। और इन्हें क्या कहा जाता है? electron. इसे क्या कहा जाता है? electron कहा जाता है। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है चौथा, एनोड किरणें। एनोड किरणें या इन्हें दोस्तों जो है कैनाल किरणों के नाम से भी जाना जाता है। कैनाल किरणें खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने। कब की थी? 1886 में की थी। और इसी एनोड किरण को क्या कहा जाता है दोस्तों? proton. और इस पर कैसा आवेश होता है? पॉजिटिव, धनावेश होता है। तो इसीलिए proton की खोज का श्रेय सबसे पहले किसे जाता है? गोल्डस्टीन को जाता है।
neutron की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक। किसमें की थी? अल्फा कण में, जो हल्के तत्व जैसे लिथियम, बेरिलियम, इस पे की थी। तो इस 35 में जो इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था, नोबेल पुरस्कार से जो इन्हें सम्मानित किया गया था। तो neutron की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। किसमें की थी? अल्फा कण, अल्फा जैसे लिथियम बेरिलियम पे जो है अल्फा कण की इन्होंने बौछार की थी। लिथियम बेरिलियम इन पे जो है ये क्या है, हल्के तत्व रहते हैं, हल्के, तो इन पे जो है बौछार की थी अल्फा कणों की। और इस चीज के लिए दोस्तों इन्हें जो है 1935 में जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पूर्ण बिंदु है एक्स किरणें। खोज किसने की थी? रंजन। एक्स किरणों की खोज किसने की थी दोस्तों? रंजन ने की थी। इन्होंने क्या कहा था कि जब कैथोड किरणों को, जब कैथोड किरणें किसी ठोस धातु से टकराती है, ये कोई धातु है, ठोस धातु से टकराती है, तो यहाँ पर जो है जो नई प्रकार की किरणें उत्पन्न होगी इस प्रकार से, या इसके आर पार जो नई किरणें होगी दोस्तों, इन्हें क्या कहा? एक्स किरणें। ये क्या है? एक्स किरणें। क्या कहा जाए? हीलियम धातु को अल्फा कण कहा जाता है। इस पर क्या होता है दोस्तों? हीलियम पर +2 आवेश होता है और इसका जो द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान क्या होता है, कितना होता है इसका द्रव्यमान? 4। इसके अलावा अगला कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है parmanu ki sarnachana. जैसे parmanu model किसने दिया था? 1911 में रदरफोर्ड ने। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जो है अच्छे से चर्चा करेंगे। इन्होंने क्या कहा था कि परमाणु एक गोला है, इस पे जो है धनावेशित कण बीच में विद्यमान रहते हैं, इसे क्या कहते हैं? नाभिक। इसे क्या कहते हैं? नाभिक कहते हैं। और इसी नाभिक की खोज किसने की थी दोस्तों? रदरफोर्ड ने। परमाणु क्या रहता है? एक परमाणु रहता है, उसके बीच में क्या रहता है? एक धनावेशित आकार का गोला रहता है, जिसे क्या कहते हैं? नाभिक कहते हैं। तो एग्जाम अगर प्रश्न आता है कि नाभिक की खोज किसने की, तो रदरफोर्ड ने जो है नाभिक की खोज की। वहीं अगर हम त्रिज्या की बात करें तो जो परमाणु की त्रिज्या रहती है दोस्तों, परमाणु की त्रिज्या वो कितनी है, 10 की घात -10 मीटर। और नाभिक की जो त्रिज्या है वो है 10 की घात -15 मीटर। तो ये महत्वपूर्ण चीजें हैं। और इस पर क्या होता है, धनावेश होता है। इसके चारों ओर जो है electron, जिन पर क्या होता है, ऋणावेशित, जो क्या करते रहते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं। और यह दोनों जो है एक दूसरे से किसी बल द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं। तो इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। इससे पहले हम कुछ छोटी छोटी चीज़ें देख लेते हैं, जैसे electron, proton और neutron. तो सबसे पहले अभी हमने चर्चा की थी कि parmanu ki khoj किसने की थी, जॉन डाल्टन ने की थी 1808 ईस्वी में। उन्होंने क्या कहा था कि परमाणु एक अविभाज्य कण है। तो जैसे जैसे वैज्ञानिकों ने खोज करती गई वैसे वैसे क्या पता लगा कि परमाणु क्या है, छोटे छोटे कण से मिलकर बना होता है, जिन्हें क्या कहते हैं, electron, proton, neutron. परमाणु किससे मिलकर बना होता है, electron, छोटे छोटे कण जिन्हें क्या कहते हैं, electron, proton, neutron. अब सबसे पहले आता है electron की अगर हम बात करें, electron, तो इसकी खोज किसने की थी दोस्तों, खोज electron की खोज किसने की, जे जे थॉम्सन ने जो है electron की खोज की थी। और इस पर जो आवेश होता है दोस्तों, क्या होता है, ऋणावेश। इस पर कौन सा आवेश होता है, ऋणावेश होता है, ऋणावेश रहता है। लेकिन इस पर जो आवेश कितना रहता है वो रहता है 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम। ये दोस्तों जो है इस पर आवेश रहता है। electron की खोज जे जे थॉम्सन ने की और आवेश इस पर ऋणावेश रहता है, यानी कि electron पर कौन सा चार्ज रहता है, इस प्रकार से माइनस का चार्ज रहता है। और कितना आवेश रहता है electron पर, 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम रहता है। अब इसके द्रव्यमान की बात करें, द्रव्यमान, इस पर जो द्रव्यमान रहता है दोस्तों रहता है 9.1 इंटू 10 की घात -28। ये रहता है CGS पद्धति में। और दूसरा पहला इस CGS पद्धति में है। अब किलोग्राम में देख लेते हैं, 9.1 9.1 गुणा 10 की घात -31 ये रहता है दोस्तों केजी, किलोग्राम की पद्धति में। तो ये दोनों द्रव्यमान आपको इसके याद रखने हैं। और द्रव्यमान 9.1 गुणा 10 की घात -28 CGS पद्धति में और 9.1 गुणा 10 की घात -31 किस में रहता है, किलोग्राम की पद्धति में। electron पर क्या रहता है, आवेश रहता है। इसके अलावा इस पे जो है दोस्तों यह कहाँ पर रहता है, नाभिक के स्थिति कहाँ पाया जाता है, नाभिक के बाहर जो है यह पाया जाता है। जैसे ये नाभिक है तो इसके चारों ओर क्या पाए जाएंगे आपके electron, इस प्रकार से। और प्रतीक की बात करें दोस्तों, प्रतीक इससे जो है प्रतीक -1 electron इस प्रकार, ये दो है दोस्तों इसका प्रतीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं, यहाँ से जो है ये प्रतीक भी यहाँ से एग्जाम पे बन सकता है, इसकी स्थिति बन सकती है कि प्रश्न बनेगा कि electron नाभिक के कहाँ किस भाग में उपस्थित होते हैं, तो नाभिक के बाहर यह पाया जाता है। द्रव्यमान भी पूछ सकता है दोस्तों आपको केजी ग्राम पद्धति में, CGS पद्धति में भी पूछ सकता है। और आवेश उस पर रहता है -1 ऋणावेश रहता है, यह ऋणावेशित रहता है। और 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम इस पर आवेश होता है। और खोज जो है दोस्तों जे.जे. थॉम्सन ने जो है इसकी खोज की। अब दूसरा आता है परमाणु, वो आता है proton. गोल्डस्टीन भौतिक वैज्ञानिक ने जो है सबसे पहले proton की खोज कर दी थी। किसमें की थी? 1886 में कैथोड किरणों में। कैथोड किरणें पर जो कैथोड किरणों की खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने। और कैथोड किरणों पर कैसा आवेश रहता था? पॉजिटिव आवेश रहता था, जिससे ही जो इसने क्या कहा था? proton कहा था। क्या कहा था? proton. लेकिन यहाँ पर जो श्रेय दिया जाता है किसको दिया जाता है? रदरफोर्ड। पहला है, दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं आएंगे, अगर दोनों ऑप्शन आता है रदरफोर्ड, रदरफोर्ड ने की थी 1911 में। इन्होंने कहा था कि ये परमाणु है, कोई एटम है, इस पर क्या है, एक नाभिक है, और इस नाभिक पर कैसा चार्ज रहता है? पॉजिटिव चार्ज रहता है। और इसी को दोस्तों इसने क्या कहा था? क्या कहा था? नाभिक। ये क्या है? नाभिक, इस पर धनावेश है। और इस धनावेश को बाद में क्या कहा गया? बाद में वैज्ञानिक द्वारा क्या कहा गया? proton.
तो इन दोनों में से जो भी आपके ऑप्शन में आता है, गोल्डस्टीन आता है या रदरफोर्ड आता है, तो आपको जो यदि गोल्डस्टीन आता है तो गोल्डस्टीन पे लगाना है, और दोनों आते हैं तो दोनों में से आप कोई सा भी लगा दीजिएगा, आपका जो है एक नंबर इसमें मिल जाएगा। वैसे तो दोनों यहाँ पर जो है आपके ऑप्शन में नहीं देखने को मिलेंगे। तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु है वो है कि proton पर जो है चार्ज कैसे रहता है। इस पर जो है आवेश, धनावेश रहता है। कैसे रहता है? धनावेश कितना रहता है? proton और electron पर जो दोस्तों सेम आवेश रहता है 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम। ये electron पर भी इतना ही आवेश रहता है और proton पर भी सेम आवेश रहता है। फिर अगर बात करें इसके अलावा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है कि इसका द्रव्यमान कितना होता है। द्रव्यमान पहले देखेंगे सीजीएस पद्धति में। सीजीएस पद्धति में जो है proton का द्रव्यमान कितना रहता है? 1.6 गुणा 10 की घात -24। ये है सीजीएस पद्धति में। और दूसरा आता है किलोग्राम केजी पद्धति में 1.6 गुणा 10 की घात -27 किलोग्राम सीजीएस। ठीक है, इस प्रकार आप जो है इसका द्रव्यमान लिखेंगे। अब देखते हैं इस पर जो है प्रतीक क्या है। इसका प्रतीक है दोस्तों इसका प्लस, जैसे हमने वहां पे electron के लिए लिखा था माइनस प्रतीक होगा। क्या है इसका? +1 P1, क्योंकि proton को किससे डिनोट करते हैं? P से। proton को करते हैं दोस्तों, electron करते हैं E से, proton करते हैं P से और neutron करते हैं N से, neutron. तो electron, proton और neutron. तो 1p+1 इसका प्रतीक है, इसे आप अच्छे से देख लेना है। और स्थिति क्या है दोस्तों, कहाँ पर देखने को मिलता है? यह नाभिक, नाभिक में इसकी स्थिति बनी रहती है। आवेश की मात्रा +1, electron पर -1 थी तो proton पर क्या होगी? +1 रहेगी। अब बात करते हैं neutron की। neutron खोजकर्ता कौन है दोस्तों? खोज जेम्स चैडविक।
और इस पर आवेश क्या रहता है? इस पर दोस्तों कोई आवेश नहीं रहता। कैसे रहता है? उदासीन रहता है। ना तो इस पर electron neutron पर ना तो इसमें पॉजिटिव चार्ज रहता है और ना ही नेगेटिव चार्ज रहता है। इस पर कोई भी आवेश नहीं रहता, तो इसलिए इसका आवेश क्या है? कुछ नहीं, जीरो। अगला आता है इसका द्रव्यमान। neutron और proton का द्रव्यमान सेम रहता है। ESU के पदों में CGS पद्धति में CGS कितना रहता है? 1.6 गुणा 10 की घात -24। और किलोग्राम की पद्धति में कितना रहता है? 1.6 गुणा 10 की घात -27। लिख देना है नोट। electron और proton पर आवेश समान रहता है। कितना रहता है? 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम। ठीक है, ये है electron और proton पर जो है आवेश समान रहता है। दूसरा बिंदु क्या है? proton तथा neutron का द्रव्यमान समान रहता है। कितना रहता है? CGS पद्धति में, CGS में कितना रहता है? proton प्लस neutron का द्रव्यमान बराबर रहता है, लगभग कितना रहता है? 1.6 गुणा 10 की घात -24 ये रहता है CGS में। और दूसरा रहता है 1.6 गुणा 10 की घात -27 ये रहता है किलोग्राम पद्धति में। तो electron और proton पर जो आवेश रहता है वो समान रहता है और proton तथा neutron का द्रव्यमान समान रहता है। ये पॉइंट आपको अच्छे से नोट करना है। प्रतीक प्रतीक चिन्ह क्या होगा इसका? 0 N 1। ये महत्वपूर्ण है, इसे आप अच्छे से रखना या इसे आप जो है अच्छे से माइंड में रखना है। यह है 0 N 1, इसका क्या है? प्रतीक है किसका? neutron का। अगला है नाभिक के अंदर परमाणु है, इसके अंदर नाभिक है, इसी में जो है आपको neutron, proton भी इसी में पाए जाते हैं और neutron भी आपको इसी के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये है दोस्तों electron, proton, neutron. Electron, proton, neutron से मिलकर तो परमाणु बना है, वो इसके जो है मेन कण है, लेकिन जो छोटे छोटे कण है इसके अलावा है पॉजिट्रॉन, न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो और मेसोन। तो ये बेसिक सी जानकारी है दोस्तों आपको परमाणु की संरचना, जिसमें हमने परमाणु के बारे में पढ़ा, इसकी खोज, फिर कैथोड किरणें क्या है, एनोड किरणें क्या है, इनकी खोज, उसके बाद electron, proton, neutron, इन सभी के बारे में चर्चा की थी। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम देखेंगे रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, नील्स बोर का परमाणु मॉडल, जहाँ से जो है मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड।